हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम जानेंगे कि नौवें महीने में ऐसी कौन सी चीजें हैं जिनका आपको अच्छे से ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि pregnancy के नौ महीने उतार चढ़ाव से भरे होते हैं। शुरुआती तीन महीनों यानी pregnancy की पहली तिमाही में हार्मोनल बदलाव के कारण मॉर्निंग सिकनेस परेशान करती है, तो वहीं pregnancy की दूसरी तिमाही में आप खूब एंजॉय कर पाती हैं। इसके अलावा आखिरी तीन महीने थकान से भरे होते हैं। pregnancy ka Nauva mahina यानी pregnancy के आखिरी कुछ दिन, जिसके बाद आपका नन्हा मेहमान आपके हाथों में होगा। यकीनन ये महीना कई तरह की अच्छी फीलिंग्स लेकर आता है। साथ ही pregnancy के इस आखिरी महीने में आपको और भी ज्यादा सावधानी बरतने की जरूरत होती है। नौवें महीने के दौरान कुछ महिलाएं अपने बच्चे के स्वागत की तैयारी में जुट जाती हैं, तो वहीं कुछ महिलाओं के मन में डिलीवरी को लेकर डर बना रहता है, खासतौर पर उन महिलाओं के मन में जिनकी पहली बार डिलीवरी होने वाली हो। pregnancy के दौरान हर महिला खुद से ज्यादा बच्चे के बारे में सोचती है। कई बार छोटी-छोटी गलतियां बच्चे के लिए बड़ा नुकसान बन सकती हैं। यदि आप प्रेग्नेंट हैं, आपका नौवां महीना चल रहा है, तो मैं आपको बताऊंगी कि आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। सबसे पहले pregnancy के नौवें महीने में खान-पान को लेकर काफी सावधानी बरतने की जरूरत होती है। pregnancy के पहले और आखिरी महीने को सबसे ज्यादा मुश्किल माना जाता है। पहले महीने में शरीर बदलावों के साथ-साथ एडजस्ट होने के लिए तैयार हो रहा होता है, तो वहीं आखिरी महीने में शरीर खुद को डिलीवरी के लिए तैयार कर रहा होता है। लेकिन इस समय शिशु का वजन झेलना भी मुश्किल हो जाता है। इसके साथ ही आखिरी महीने में और भी कई मुश्किलें हैं जिनके आगे महिलाओं को हिम्मत जवाब देने लगती है। इसके लिए इस समय आप हरी सब्जियां, फल, साबुत अनाज, ओट्स, दाल ऐसी चीजें खा सकती हैं जिनमें अच्छी तरीके से फाइबर होता है और जो आपके लिए काफी फायदेमंद होती हैं। इसके अलावा आप पालक, सेब, ब्रोकली, खजूर ऐसी आयरन वाली चीजों को अपनी डाइट में शामिल कर सकती हैं। अगर आप नॉनवेज खाती हैं तो आप चिकन और मीट भी खा सकती हैं। और इस समय pregnancy के नौवें महीने में कैल्शियम रिच फूड खाना भी बेहद ज़रूरी होता है। इसके लिए आप डेयरी प्रोडक्ट्स और दही का सेवन कर सकती हैं। साथ ही साथ आपको pregnancy में इस समय विटामिन सी लेना बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए आप नींबू, संतरा, स्ट्रॉबेरी, टमाटर ऐसी चीज़ों का सेवन कर सकती हैं, क्योंकि इनमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है और pregnancy के दौरान फॉलिक एसिड से भरपूर चीज़ें खाना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि फॉलिक एसिड की कमी से बच्चे की रीढ़ की हड्डी या ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम होने का खतरा रहता है। इसके लिए आप हरी पत्तेदार सब्जियों और बीन्स का सेवन जरूर करें।
इसके अलावा आप इस दौरान बिल्कुल भी टेंशन ना लें। हम जानते हैं कि ये समय सब कुछ बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि डिलीवरी को लेकर मन में थोड़ा सा डर बना रहता है। लेकिन आप उस समय के बारे में सोचें जब आपका नन्हा बच्चा आपके सीने से लगा होगा और नौवें महीने में जितना हो सकता है उतना आराम करें और घर के कामों में खुद को ज़्यादा ना उलझाएं। और इस टाइम में आप बिल्कुल भी पेट के बल नीचे की ओर ना झुकें और भारी सामान तो बिल्कुल ना उठाएं। और ये भी ध्यान रखें कि ज़्यादा देर तक आप खड़ी ना रहें, इससे आपको थकान हो सकती है जिसका सीधा असर आपके बच्चे पर पड़ेगा। और हो सके तो पीठ के बल कभी ना सोएं। ऐसा करने से आपके यूट्रस का सारा भार आपकी रीढ़ की हड्डी पर पड़ता है, जिससे आपके पीठ में दर्द बढ़ सकता है। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए अब मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए।